अंदर आना करूरों को जाना माताएं बहनें वाल रंधो गोविन ने केदा समकर करके अपने जन्म को शफल कर रहे थे उसी भीड में जब पूत ना देखाने आते तो गोपियों ने पूछा एक दूसरे में चर्चा की कि बहन ये कौना रहे कोई बोली ये तो किसी राजा की पिरा नहीं है कि इस अदुद्य सिंगा था ना उसका कोई बोली हो सकत किसी व्रामण की व्रामणी हो चलिए कोई बात नहीं आजाने दो कि जैसे पूतना आई कि प्रते गोप्रियों ने प्रडाम किया आव वहें आव वहें चलो अंदर पूतना ने प्रथम गेट पर पूछा क्योंकि महराज नंद के चोरासी आगन थे कितने आगन थे चोरासी अब जब चोरासी आगन थे तो चोरासी चोगनिक मकान लगा लो लेकिन हमारे परंपिता परमात्मा आनंद कंदर पहले भवन में ही लेटे थे किसी गोपी से सरलभाव से पूछा पूतना ने क्यों भाई ये बताओ ये सोधा का लाला कहा है तो एक किसी गोपी ने उतार दिया बोली देखो ये पहले भवन में ही लेटे वे वाँ चली गई पूछा जैसे पूतना पूछी मेरे प्यारे जब उसने अपने घूंगट को ऐसे उठा के देखा इसका जन्न धन्न हो गया पहले इसकी भाग की आपको सरायना करना होगी मजबूती से बाहरी पूतना ते कितनी बड़ी भागवती है कि जागर के देने परमात्मा के दर्शन कि ए फोटू के दर्शन नहीं शाठ्षा त दर्शन की उस गोविंद के जब तक अंतर आत्मा में प्रेम रहे गा तो तुम्हारे पास से तुम्हारी नंजरों के शामन्या है और इसके बाद उसे आया द्वेत्ष्ण। प्रेम के बाद क्या आया द्वेस्ट कौन सा द्वेस्ट उसे उत्पन हुआ कि इसी ने मेरे बाप की जैजाद छुड़ाई नापी थी याद आने उसे क्या गई कि इसी ने मेरे बाप की जैजाद छुड़ाई नापी और संकल रुपूरा किया यही देटो जो मौका मिल गया अभी से मार दो आजे जब व्यक्ति के पास द्वेस आता है तो उसका बन घट जाता है उसका तेज चला जाता जाता है जाना देख लो चला दो इसके बारे में सुना जेता हूं फिर भागवत में आ जाओंगा करने ये लाल की जब तक खित होगा तब तक बल होगा और जब आहित होगा तो निर्वन हो जाएगा वही आत्मा जिस समय दसरत ग्रीव रावर शीता को लिए जा रहा है मैंने साथ बोली थी क्या परसर बात क्या उस समय दसरत ने ने शुनी क्या उस समय जनक ने नहीं सुनी आज उध्या बास्त्यों नहीं सुनी जनक पुर बास्त्यों नहीं सुनी आतास मार किसे शब ने सुनी लेकर रावण के भाई के कान कोई यागी नहीं आया रुप जाने जगा पर किसी ने नहीं सुनी तो एक बुढ़ा लेटा था गीद गारे मैं दोईस के और स्थभाव के उपर बोलने जा रहा है जब गीद ने सुनी आवाज लगा दर जाता है एई रुप जाज़रा कौन है तू